So hello guys, welcome back to another new video. My name is Mohit and you are watching DigitalMohit. Angel one related अगर आपको कुछ भी हेल्प लगती है तो आप इस चैनल को फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि आपको इस चैनल पे angel one app related A to Z पूरा नॉलेज भी मिलेगा और पूरा सीखने को मिलेगा ऐप के बारे में। हर एक चीज़ आपको इस चैनल पे सीखने को मिलेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब सबसे पहले तो कर लीजिए। और आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है अगर आप mutual fund में SIP करते हैं तो, और अगर आप SIP कर रहे हैं वो भी अगर आप अपने पैसे को autodebit करके रखा है तो अगर आपको autodebit को डिसेबल करना है तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप Step by Step अपने autodebit को डिसेबल कर सकते हो। Autodebit means auto pay. Auto pay अगर आपने नहीं किया होगा तो उसके भी वीडियोस मैंने बना के रखे हैं, लेकिन इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि autopay को डिसेबल कैसे करना है। Autopay अनेबल ऑलरेडी आपने कर लिया है, लेकिन उसको डिसेबल कैसे करना है तो चलिए देख लेते हैं angel one ऐप पे Step by Step. साइड में आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, यहाँ पे हमारा mutual fund का पेज सबसे पहले तो आपको ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको नीचे जाना है SIP में। SIP में आप देखोगे तो यहाँ पे अभी मेरे दो SIP चालू है, ठीक है, दो SIP चालू है। यहाँ पे आपको दिखेगा autopay अनेबल्ड। अगर आपके इस पे लिखा होगा autopay फेल्ड या डिसेबल्ड तो आप मतलब आपका autopay चल बंद है, आप मैनुअली SIP को पेमेंट कर रहे हैं। इसका मतलब ये है अगर आपने autodebit अपने बैंक से सेट करके रखा है उसको आपको स्टॉप करना है या कैंसिल ही करना है, autodebit डिसेबल ही करना है, तो आपको कैसे करना है वो बताता हूँ, ठीक है। आपको सिंपली क्या है, अनेबल पे आप क्लिक करोगे, यहाँ पे आप देखोगे तो मैनेज ऑटो पे, सिंपली आपको इस पर सबसे पहले तो क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको दिखेगा आपने जो भी बैंक ऐड करके रखे उस बैंक पे आपका autopay अनेबल है या नहीं, ये आपको कहाँ पे पता चलेगा, यहाँ पे आपको पता चलेगा। यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि बैंक ऑफ इंडिया पे मेरा autopay अनेबल हो, हुआ है और यूको बैंक जो मेरा सेट है इस पे मेरा autopay सेट नहीं किया हुआ, मैंने इस, इस बैंक के साथ autopay सेट नहीं किया। तो अब मुझे बैंक ऑफ इंडिया का autopay हटाना है। तो सबसे पहले आपको एक चीज़ याद रखना है, जब आपने autopay सेट किया था वो आपने फ़ोन पे से किया था, गूगल पे से किया था या पेटीएम से किया था, कोई भी आप कोई भी ऐप से अगर आपने किया होगा तो वो ऐप आपको सबसे पहले तो ओपन कर लेना है। उ-, उस ऐप से ही आप अपना autopay बंद कर सकते हो। जैसे कि मु-, मैंने अपना जो autopay अनेबल किया था वो गूगल पे के थ्रू किया था, मतलब upi autopay मैंने गूगल पे के थ्रू किया था। तो मैं सिंपली क्या करूँगा, मैं सिंपली ओपन करूँगा गूगल पे। तो यहाँ पे मैं गूगल पे यहाँ पे ओपन कर लिया है, आप देख सकते हो गूगल पे ओपन हो चुका है। यहाँ पे मुझे जाना है सिंपली प्रोफाइल पे। अभी मुझे सबसे पहले तो क्लिक कर देना है। प्रोफाइल पे आप जैसे क्लिक करोगे आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा ऑप्शन autopay का। autopay का यहाँ पे गूगल पे पे ऑप्शन आ जाएगा, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है।
यहाँ पे आप देखोगे तो लाइव पेंडिंग और कंप्लीटेड जो भी आपके ऑटोमेटिक पेमेंट्स होंगे वो आपको यहाँ पे दिखेंगे। अभी आप देख रहे होंगे यहाँ पे मेरा angel one की तरफ से एट प्रेजेंट अभी मेरा ऑटो पे चल रहा है, ठीक है। अब मुझे इसको कैंसिल करना है तो सिंपली मैं इसको क्लिक करूँगा। यहाँ पे नीचे आपके सामने ऑप्शन आता है पॉज ऑटो पे और कैंसिल ऑटो पे। आप दो में से कोई भी एक कर सकते हो कि आपको फिलहाल एक मंथ के लिए पॉज करना है ऑटो पे तो आप पॉज कर सकते हैं। अगर आपको परमानेंटली ऑटो पे बंद ही करना है, autodebit बंद ही करना है, तो सिंपली आपको क्या कर देना है, यहाँ पे कैंसिल ऑटो पे और yes to cancel auto pay पे क्लिक करना है। आपका यूपीआई नंबर आपको टाइप कर देना है यहाँ पे। जैसे आप अपना यूपीआई नंबर टाइप करेंगे, यहाँ पे आपका देखोगे लाइव प्रोसेस मैंने आपको बताया कि ऑटो पे कैंसिलेशन, आपका सिंपल सिंपल ऑटो पे अनेबल जो था अब आपका ऑटो पे डिसेबल हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो ऑटो पे कैंसिलेशन प्रोसेस अभी हमारा चल रहा है। ये within a one to two minute आपका ऑटो पे कैंसिलेशन ईजिली हो जाएगा। जो भी आप पेमेंट ऐप यूज़ करते हैं, आप गूगल पे से अगर आपने ऑटो पे सेट किया होगा या फ़ोन पे से भी अगर आपने सेट किया होगा, वो सिंपली आप यहाँ से कर सकते हैं। तो अभी आप देख सकते हो ऑटो पे कैंसिलेशन हो चुका है। तो मैं एक बार angel one ऐप पे चले जाता हूँ, ठीक है। अभी हम angel one ऐप पे आ चुके हैं। विद इन अ 24 आवर्स आपका ऑटो पे कैंसिलेशन हो जाएगा और यहाँ पे आपको अपडेट दिख जाएगा कि आपका ऑटो पे डिसेबल हो चुका है। यहाँ पे अभी ग्रीन दिख रहा है, इसके बाद आपको रेड दिखेगा यहाँ पे ऑटो पे डिसेबल करके। तो ये हो गया गूगल पे से। अगर आपका फ़ोन पे से अगर आपने किया है प्रोसेस तो आपको फ़ोन पे अपना ओपन कर लेना है। सिंपली आपके फ़ोन पे पेमेंट ऐप पे आपको जाना है और यहाँ पे भी आपको प्रोफाइल पे क्लिक करना है। जैसे आप प्रोफाइल पे क्लिक करोगे यहाँ पे भी आपके सामने एक ऑप्शन आएगा ऑटो पे सेटिंग का। अगर आपने पेटीएम से किया तो पेटीएम में भी आप प्रोफाइल में जाके ऑटो पे सेटिंग आपको दिख जाएगा ऑप्शन, उस पर आपको जाना है। सिंपली इस पर आपको, आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देखोगे तो मेरे ऑलरेडी जो भी ऑटो पे यहाँ पे चल रहे हैं वो मुझे यहाँ पे दिख रहे हैं, ठीक है। ये सारे ऑटो पे कैंसिल हो चुके हैं। अब जो मेरा करंट में चल रहा है वो ये वाला चल रहा है। तो इसमें भी जैसे कि अगर आपको कोई भी ऑटो पे कैंसिल करना है तो सिंपली आपको क्लिक करना है और यहाँ पे ऑप्शन आता है रिमूव ऑटो पे का। सिंपली रिमूव ऑटो पे पे क्लिक करके आपका जो भी autodebit चल रहा होगा आपके SIP का, वो सिंपली आप डिसेबल कर सकते हो। तो step by step simple process से ही आप ये सब कर सकते हो। अगर आपने जो भी अपना upi autopay setup करके रखा होगा गूगल पे, फ़ोन पे या पेटीएम से, सिंपल स्टेप से मैंने आपको बता दिया ऑटो पे डिसेबल कैसे करना है। और जैसे आप ये सेटिंग कर दोगे, कैंसिलेशन कर दोगे आपके गूगल पे फ़ोन से, फ़ोन पे से, तो विद इन 24 आवर्स आपका जो ऑटो पे कैंसिलेशन ये हो जाएगा सक्सेसफुली। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देगा इस, क्योंकि इस वीडियो के साथ साथ आपको आने वाले वीडियोस की भी नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो थैंक यू ऑल गाइस। अगर आपको और भी कुछ डाउट होता है तो ज़रूर आप नीचे कमेंट कर सकते हैं इस वीडियो के नीचे, और आपको कुछ भी हेल्प लगती है तो आप इस वीडियो को और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you all.